So one of those rare moments जब मैं सुबह सुबह जल्दी उठ जाता हूँ, अराउंड अभी सुबह के चार बज रहे हैं और आपको पता चल रहा होगा मेरी आवाज़ से काफ़ी डेंस आ रही है और ये जो सुबह सुबह की डेंस आवाज़ होती है ये मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद है। काश मैं हर एक वीडियो सुबह सुबह रिकॉर्ड कर पाता इसी तरह। एनीवेज, सो हे गाइस, कैसे हो आप सब? मैं हूं निखिल और आज के इस Figma tutorial में हम लोग क्रिएट करेंगे ये icon design kind of glassmorphism styled icons जो आप देख सकते हो। और ये जो डिज़ाइन स्टाइल है ये dribble पे, Behance पे आपको काफ़ी ज़्यादा देखने मिल जाएगा यूआई डिज़ाइंस में, क्योंकि इन्हें बनाना काफ़ी इजी है और दिखने में भी काफ़ी कूल दिखता है, काफ़ी एक अच्छा प्रेजेंटेशन क्रिएट करते हैं आइकन्स का। या आप चाहो तो इसे एज अ ग्राफिक डिज़ाइन में भी यूज़ कर सकते हो अलग-अलग चीज़ों के लिए। तो मेरा काम है आपको टेक्निक्स बताना, यूज़ कैसे करना है ये आपके ऊपर है, आप उसको हज़ार चीज़ों में यूज़ कर सकते हो। तो इसी के साथ चलिए आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं।
ऑलराइट गाइस, तो यहाँ पर मैंने ओपन किया हुआ है Figma का आइकन्स प्रोजेक्ट। मैंने लिंक दे दी है डिस्क्रिप्शन में, जहाँ से जाकर आप ये कंप्लीट प्रोजेक्ट जो है वो डाउनलोड कर सकते हो। तो हम लोग स्टार्ट करेंगे एक न्यू पेज क्रिएट करके। अब हम लोग एक ही डॉक्यूमेंट के अंदर एक नया पेज इस प्लस आइकन पे क्लिक करके क्रिएट कर सकते हैं। तो हमें हर एक डिज़ाइन के लिए अलग-अलग डॉक्यूमेंट्स बनाने की ज़रूरत नहीं, एक ही डॉक्यूमेंट के अंदर हर एक चीज़ रहेगी। तो मैं इसे नाम दे दूँगा ट्यूटोरियल। ठीक है, अब क्योंकि हम ये क्लाउड वाला आइकन क्रिएट करने वाले हैं, वैसे तो यहाँ पर बहुत सारे आइकन्स हैं, बट मैंने क्लाउड वाला इसलिए सिलेक्ट किया क्योंकि इसका जो शेप है वो थोड़ा इंटरेस्टिंग है, बनाने मज़ा आएगा। तो चलिए जाते हैं ट्यूटोरियल पेज के अंदर। तो मैं यहाँ पर जाऊँगा और एक्लिप्स टूल सिलेक्ट करूँगा, एक सर्कल बनाएंगे शिफ्ट होल्ड करके कुछ इस तरीके से। फिर मैं ऑल्ट होल्ड करूँगा और इसका एक डुप्लीकेट ले लूँगा, इसे यहाँ पर प्लेस कर दूँगा और फिर से और एक डुप्लीकेट यहाँ पर इस तरीके से। फिर इस सर्कल को सिलेक्ट करूँगा, ऑल्ट होल्ड करूँगा, ड्रैग करके शिफ्ट भी होल्ड करूँगा जिससे ये प्रॉपरली हॉरिजॉन्टल में इस तरीके से मूव हो और कुछ इस तरीके से यहाँ पर हम लोग इसे प्लेस कर देंगे। ठीक है, अब मैं यहाँ जाऊँगा, फिर से सिलेक्ट करूँगा रेक्टेंगल टूल, थोड़ा सा जूमिंग करते हैं और यहाँ से एक रेक्टेंगल इस तरीके से हम बना लेंगे जिससे ये जो नीचे वाला एरिया है इस आइकन का वो प्रॉपरली कवर हो जाएगा और यहाँ पर हमें ये क्लाउड का शेप मिल जाता है। अब मैं इसे अगर चाहूँ तो थोड़ा एडजस्ट कर सकता हूँ जैसे भी हमें चाहिए, तो कुछ इस तरीके से यहाँ पर इसे एडजस्ट कर लेते हैं तो काफ़ी सही लग रहा है। अब इन सभी शेप्स को मैं सिलेक्ट करूँगा और यहाँ पर जाऊँगा तो मेरे पास कुछ ऑप्शंस मिलेंगे। अगर आपने इलस्ट्रेटर यूज़ किया है तो उसमें हमें मिलते हैं पाथ फाइंडर में ऑप्शंस मिलते हैं, यूनियन सिलेक्शन, सब्सट्रैक्शन, इंटरैक्शन और एक्सक्लूड, ऐसे सब फोटोशॉप में भी मिलता है, बट हम फोटोशॉप में इसे इतना ज़्यादा यूज़ नहीं करते, ज़्यादातर यूज़ इसका इलस्ट्रेटर में होता है। तो यहाँ पर भी हमें इस तरीके से सेम ऑप्शन मिलते हैं। तो मैं यहाँ पर जाके यूनियन सिलेक्शन कर दूंगा जिससे ये एक पर्टिकुलर शेप में कन्वर्ट हो जाएगा।
तो हमारा जो क्लाउड का शेप है वो रेडी हो चुका है। अब इसे चलिए कुछ अच्छा सा कलर देते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर जाऊँगा फिल में और एक अच्छा सा ब्लू कलर सेलेक्ट करूँगा, लाइट ब्लू। और इसकी जो ओपेसिटी है वो मैं काफ़ी कम रखूँगा, अराउंड ट्वेंटी परसेंट। सही है। और जो बैकग्राउंड है उसका भी मैं कलर वाइट कर देता हूँ ताकि ये प्रॉपरली सब कुछ विजिबल रहे। तो ये काफ़ी सही लग रहा है। फिर मैं यहाँ पर जाके इसमें स्ट्रोक ऐड करूँगा। स्ट्रोक ऐड करते हैं अराउंड थ्री पिक्सल्स का। फिर इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर जाकर मैं सेलेक्ट करूँगा लिनियर ग्रेडियंट। जो ब्लैक कलर है उसे मैं सेट कर दूँगा एक अच्छे से लाइट ब्लू कलर पे, और इस सेकंड कलर को भी हम एक लाइट ब्लू कलर पे इस तरीके से सेट कर देंगे। तो हमें ये बहुत ही अच्छा एक ग्रेडियंट मिल जाता है। मैं चाहूँ तो इसे एडजस्ट कर सकता हूँ जैसे भी हमें चाहिए। तो इसे मैं थोड़ा और लाइट कर दूंगा जो अपर सेक्शन है, और जो बॉटम वाला सेक्शन है इससे मैं थोड़ा और डार्क कर दूंगा कुछ इस तरीके से। और फिर यहाँ पर ये सेट है इनसाइड पर, जो कि सही है। अगर ये सेंटर या आउटसाइड पे सेट हो तो मेक श्योर करें कि ये इनसाइड पे सेट हो। और इसका जो स्ट्रोक साइज़ है वो मैं थोड़ा और बढ़ा दूंगा, अराउंड फोर मुझे सही लग रहा है। ठीक है, तो एक बहुत ही अच्छा क्लाउड जो है वो रेडी है। अब मैं यहाँ पर जाकर एक्लिप्स टूल सिलेक्ट करूँगा और जो सन है वो उससे हम क्रिएट करेंगे। तो इससे मैं कुछ इस इतना बड़ा सही लग रहा है। फिर मैं इसे सेलेक्ट करूँगा, राइट क्लिक करूँगा और सेंड टू बैक कर दूंगा, या तो आप शॉर्टकट जो है वो भी यूज़ कर सकते हैं। अब चलिए इसे हम एक अच्छा कलर देते हैं। तो कलर के लिए मैं जाऊंगा फिल में और इसे सेट करूंगा रेडियल ग्रेडियंट पर, और फिर जो अंदर वाला कलर है ग्रे रेडियल का उसे मैं सेट कर दूंगा एक अच्छे से ऑरेंज कलर पर, और जो आउटर सेक्शन है उसे हम सेट कर देंगे एक अच्छे से येलो कलर पर। तो इससे हमें ये बहुत ही अच्छा सा एक ग्रेडियंट मिल जाता है। और फिर इस पर भी मैं एक स्ट्रोक ऐड कर दूंगा अराउंड थ्री पिक्सल्स का। और फिर यहाँ जाएंगे और मैं सिंपली कलर जो है वो पिक अप कर सकता हूँ। तो यहाँ पर जाकर मैं इस येलो को सेलेक्ट कर लूँगा, थोड़ा सा लाइटर टोन में रखूँगा, सही है। और जो स्ट्रोक साइज़ है उसे थ्री पॉइंट फाइव पे मैं सेट कर देता हूँ। स्ट्रोक साइज़ को हम लोग फोर पे सेट कर देंगे। तो अब ये काफ़ी सही लग रहा है। मुझे रेडियल को थोड़ा सा और एडजस्ट करना है और इस ऑरेंज को मैं थोड़ा सा और डार्क कर लूँगा, सही है। तो अब इस पर एक ग्लास मॉर्फिज्म लुक ऐड करने के लिए मैं सबसे पहले इस क्लाउड शेप को सेलेक्ट करूंगा। यहाँ पर जाऊंगा इफेक्ट्स में, ऐड पर क्लिक करूंगा और ऐड करूंगा एक इनर शेडो। फिर इसके प्रॉपर्टीज़ में जाएंगे, वाई को रखेंगे ज़ीरो पर और जो कलर है वो हम रखेंगे वाइट। उसकी ओपेसिटी को मैं थोड़ा एडजस्ट करके देख सकता हूँ कि किस तरीके का लुक हमें मिल रहा है। और इसे रखेंगे हंड्रेड परसेंट पर और ब्लर अमाउंट को हम लोग बढ़ा देंगे। तो इस तरीके से हमें ये जो एजेस है, एजेस पे एक अच्छा सा रिफ्लेक्शन मिल जाता है जो कि बहुत सही लगता है दिखने में। Around fifty pixel should be fine. फिर मैं यहाँ जाकर प्लस पे क्लिक करूँगा और इस इफेक्ट को यहाँ पर जो तीन लाइंस दिख रहे हैं उसे सेलेक्ट करके नीचे मूव कर लूँगा और इसे हम सेट कर देंगे बैकग्राउंड ब्लर पे। फिर मैं जाऊँगा प्रॉपर्टीज़ में और सिंपली इसे बढ़ा दूंगा।
तो आप जितना भी चाहे अपने हिसाब से आप रख सकते हो, अराउंड 50 के अराउंड सही लग रहा है मुझे। Yes, that is looking good. और ये जो हमारा आइकन है वो रेडी हो चुका है, दिखने में भी काफ़ी प्रोफेशनल लग रहा है। और यही सेम टेक्निक को यूज़ करके आप जो भी आइकन्स बनाना चाहे, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो कितने सारे अलग-अलग आइकन्स है, इन्हें बनाने की टेक्निक बिल्कुल यही है, बिल्कुल सेम है। तो प्रैक्टिस करने के लिए आप अगर आप चाहो तो और भी अलग-अलग आइकन्स यहाँ पर बना सकते हो। But yes, that is how you can create a nice glassmorphism icon inside of Figma.
So that is a wrap for today guys. I hope आपको आज का ये Figma tutorial अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो यार आपको पता है क्या करना है, लाइक करना इस वीडियो को, और अगर आप मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हो तो यार सब्सक्राइब ज़रूर करें। आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हो Dope Dope Motions और Nikhil Pawar पे, मैंने लिंक्स जो है वो डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं। तो इसी के साथ मैं आप लोगों से मिलूंगा अगली वीडियो में, तब तक के लिए take care and always stay raw, stay creative, peace out.